वीडियो के अंदर मैं आज आज आपको नेवी एमार की पूरी डिटेल आज आपको बताऊंगा देखिए आपके बहुत सारे क्वेशन्स आ रहे थी कि सर नेवी एमार के अंदर वर्क क्या होता है कौन सा काम हमको करना चाहिए और कौन-कौन सी पोस्ट के लिए हमें आविद क्यानल को सब्सक्राइब कर लीजिए वैल आइकन को प्रेस करने के बाद आप डारेक्ली मिश्टर राम के साथ आप एड हो सकते हैं देखिए मैं अभी यहां अफिशल बैप साइट पर प्रिजेंट हूँ अभी हम बात करेंगे देखिए MR के MR का मतलब होता है इस सबसे पहले इस जॉप के बारे में हम बात करते हैं घचे इसमें क्या होता है कि आपका तीन पोस्ट होती है एक तो सेफ एक होता स्टीब और एक होता है हाईजिनिस्ट यह तीनों की तीनों पोस्ट आपके MR के अंदर आती दियान से सुन लीजे पूरी डिडेलास आपक क्योंकि आप Navy MR के जितनी बंदे होते हैं उन से आप मिलते रहते हैं क्योंकि जहां है आप खाना खाना पीने खाने जाते हैं तो उस एरिया के अंदर MS ही लोग रहते हैं अब हम बात करतें सेफ के बारे में यहाँ पूरी डिटेल यहाँ पर बताईया है यदि आप खाना बनाने में बहुत अच्छे माहर हैं और यदि आप चाहते हैं कि सेफ की नोकरी आपको मिले नेवी के अंदर तो आप शेफ के लिए आबिदन कर सकते हैं इसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको दौनों तरह का यानि कि पस यह बात याद रखना कि आपको नोन वेज भी बनाना आना चाहिए देखिए यहां पर दौनों की दौनों बाते कहिए यह बहुत इंपोर्टेंट बात है मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एक मेरा दोस्त जो के अमर के अंदर उसका नोकरी लगा और कुछ टाइम के बाद वो नौन वेज की बज़े से उसने नोकरी छोड़ दे क्योंकि वो नौन वेज नहीं बना सकता था लेकिन यह आपके साथ नहीं होना चाहिए पहल कोई इमर्जेंसी शिप पर आ जाती है तो उस दोरान आपको उस इमर्जेंसी से बचने के लिए वो सारी जनकरियां सब कुछ आपको ट्रेंड किया जाता है कैसे आपको बचना है कौन सी जगह पर आपको पहुंचना है ठीक है आगे बात क्या जाता है कि यह सारी की सारी य खाना बराना आना चाहिए इसमें सेलरी का बहुत अच्छा प्राबदान है 21,000 से इसकी सेलरी स्टार्ट होती है यदि आप और एक और बात यदि आप सुरुवात के दो साल कर लेते हैं तो इसके बाद फिर आपके जो प्रमोशन होता है वो हर अगले 6-1 साल के बीच में आप प्रमोशन टै हो जाता है आपको प्रमोशन डिपेंट करता है कि आप कितने अच्छे शेप हैं कितना अच्छा खाना बनाते हैं, तो आपके प्रैक्टिकली वह खाने को दे कर कहीं जो आपके नौकरी में आविनर करें उसके बाद ये को स्टी वार्ड आता है MR के अंदर ये भी पोस्ट खेयर अच्छी है या धिया बेटर लाइन में और अलग अलग जो भी उफीसर्स होते हैं उसे ये अप मिलना चाहते हैं बाचित करना चाहते हैं तो ये स्टी वार्ड की आपके लि भी सर्व करना पड़ेगा खाना इसके साथहीं साथ यहां पर बेटर का काम करना पड़ेगा बेटर का ओप लोग सब जानते होंगे इसके साथह साथथ Hoous Keeping डेपार्टमेट का आपको यह आ पस्ट यहा जाना चाहते है ईस रूम के अंदर ऑफिशल जो ऑफिशल रैंक रहते हैं उन सब के हाउस को बहुत अच्छी तरह से डेकुरेट करना डिजाइन करना वह हाउसकीपिंग स्टाफ के अंदर आता है इसके बाद के अकाउंटिक फंड यानि जो भी पैसे का लेंदन होगा वह भी आपको अब उसका करना चाहते हैं तो इस बाद भी बुरी नहीं है बहुत अच्छी नोकरी है इसके साथ देखो आगे लिखाई यूब आजसो भी ट्रेंड इन फायर अलाम यह तो दोनों में से मैं यानि दोनों के अंदर आप तीनों पोस्टों के अंदर आपको ट्रेंड किया जाता है इमर प्रिश्बास नहीं है तो आप इसके लिए आविदन कर सकते हैं इसमें क्लीनिंग ब्लीणिंग का बहुत सारा काम होता है इसमें लिखाये बिल भी रुकाई तू मेंटेन हाइजीन इन वाश्रूम जो भी वाश्रूम होते हैं उन सबकी सफाई का कारिकरम आपको दिया जा यह ओर आपके इस तरह से फाइर पर काबूी हो सकते तो वह को सब आपको को सिका दी जाता है तो फिलाल की बात है इसा है करें सम Fields के अंदर होता है कि सारी एक बात करें तो आपको जब आपका अडिए आप कौस्ट सब्सक्राइब होता हुझत वह आप क्यों आरे जब पार्टी चलेगी वाइन वाइन चलेगी यह ना रम विश्की बड़े अच्छी चीज़ें चलती है तो वह सब सर्व करने के लिए भी तो चाहिए ना तो राइड ना तो वह सारी चीज़ें स्टी बाड का होना बहुत जरूरी है सैफ का होना बहुत तो उस ताइम के दौरान नेवी एमार की भी जो है लुकाउट के लिए वाच होता है ना वाच कीपिंग तो उसके लिए उनकी ड्यूटी लगा दी जाती है आप समझ रहे होंगे सारी यह लुकाउट ड्यूटी क्या होती है देखिए जब शिप यूनो शोर पर खड़ा र है क्योंकि जहां पर आपका इलाका होता है उसके काफी उसके आसपासी मर्चंट नेवी के भी शिप भी आते जाते रहते हैं तो उनका आपको पूरा व्योरा और उन पर नजर बनाई रखनी होती है काम आपका कुछ नहीं होता है सिर्फ लोकाउट ड्यूटी में आपको य या फिर अगर संदेग्द हालत में यह जो नाइट का टाइम एडिया आपका लोकाउट ड्यूटी लगा हुआ है तो नाइट के टाइम पर भी यह आपको कोई भी संदेग्द बोर्ट दिखाए देती है फिर कोई भी संदेग्द यानि कोई शिप नज़र आ रहा है ठीक है यानि 14 वीक्स का बेसिक ट्रेनिंग मिलेगा आयनेस चिलका के अंदर यह और कुछ ज्यादा है नहीं एजुकेशन ऑप्शन बता दिया आपका 10th क्लास होना आपके पास जरूर है यह यह 10th क्लास नहीं है तो आप इसके लिए आविदन नहीं कर सकते हैं क्वालिफिकेशन रिकार्मेंट यहां पर बता दिया MR के लिए चाहिए आप शेफ स्टीवार्ट सेंट हाइजनिस्टों 10th क्लास का पास होना जरूर है इसके बाद देखो दा एज ऑफ स्टीवार्ट शेफ और सानेटरी हाइजनिस्ट कानेट शोड़ भी विट्विन 17 तो 21 यानि आपकी पारकिंग नहीं होते है तो अब इसका यदि आप सेंपल पेपर चाहते हैं तो आप यहां से डाउलोड कर सकते हैं यहां से एस गर सकते हैं जांब dropped लाक आप देख सकते हैं यह स्क्रीन सटेवस ले लिए। नीची यदि यहीरिए आपको सेमपल पीपर को क्लिक करेंगे तो सेमपल प्रक्रीप करनी के बाद अब डारेक्ली इसकी लिंक पर जा सकते हम इसका चुलात फॉर जाएगा तो एक सेंपल पेपर यहां पर दिखाई देगा यह उसकी साइड पर अपलब जाए और एक और बाद इसमें कोई भी नेगडिंग मार्किंग नहीं है ठीक है अच्छा इसमें एक और चीज है जो कि आपको मैं बता देता हूं इसमें 50 कोशन की बात की गई देख ली और इसके साथ यहां पर सामा निगानकारी भी जानकारी दिए गई है तो इस तरफ यहां पर 50 कोशन दिए होते हैं जिनमें कि आपको अच्छा स्कोर करना होता है और अच्छे स्कोर करने के बाद ही आपका नमबर इसमें आ सकता है तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी ल ब्रैना हुआ में आपको नेक्स वीडियो में यह दिए जानकारी आपको आपको अच्छी लगी है तो प्लीज आप एक लाइक मैं तो जरूर बनता है और आपको नेक्स वीडियो में और इस वीडियो को यहादा श्यादा श्यादा शियर करें thank you so much